आपने अमेरिका के वाइट हाउस से लेकर एरान और सवाद के वाइट पैलेस के बारे में काफी कुछ सुना होगा लेकिन आज हम आपको सेर करवा रहे हैं बहावलपूर में सफेज चादरोडे बलंदो बाला दिवारों के जुर्मट में वाके साधिक घर्ड पैलेस की यह पैलेस बहावलपूर की तैसील एहमदपूर शर्किया के अलाके डिरानवाब में वाके है जिसे नवाव उफ बहावलपूर नवाब सादिक मुहमद अबासी चहारभ ने 1882 में तामीर करवाया था ये सफेद महल बहावलपूर का सादिक पैलेस है जिसे सादिक गड़ भी कहते है महल 125 एकड़ वसी जमीन पर फैला हुआ है सादिक गड़ पैलेस की खिड़कियों और दर्वाजों में इस्तमाल होने वाला शीशा और पैलेस में बड़े बड़े खुबसूरत फानूस मलका विक्टोरिया की तरफ से तुफ़े में दिये गए थे सादिकड़ की तामीर 1895 में तकमील को पहुँची यू इसकी तामीर पर 10 साल से उपर का अर्सा लगा जिसमें 15,000 मजदूरों ने हिसा लिया महल की तरज तामीर में अतालवी और मुगर रंग नुमाया है नवाब आफ बहावलपूर ने महल बनाने के बाद इस पैलेस को रियासत बहावलपूर का दारुल खलाफा बनाया वह नवाब ने 45 साल इस पैलेस में दरवार लगाया महल के में गेट पर नक्शोनिगारी का काम मुस्लिम आर्ट का बेहतरीन नमूना है लेकिन ये गेट अब अपनी आखरी सांसे ले रहा है नवाब सादिक मुहमद अबासी के वफात के बाद नवाबों के वरास्ति जायदादों के तनाजा में ये पैलेस भी तक्सीम हो चुका है